तो भाई अभी मशीन थोड़ा से आटे वाली खराब हो चुकी है भाई साथ ठीक कर रहे हैं और भाई ठीक भी कर लेंगे बोल लेंगे तो इसलिए थोड़ा से मशीन अभी बंद हो चुकी है अभी इतना आटा बाकी है एक बोरी पुरा हेलो जी गुड़ मॉनिंग कैसे हैं आप सब सौगत हैं आपका हमारे कौर नए व्लॉग में आई होप आप सब अच्छे होंगे और मेरा व्लॉग देख रहे होंगे तो भाई सुबा के बच रहे हैं साड़े दस और अभी मैं उड़ चुका हूँ प्रेश और हो चुका हूँ बस जैसे ही उठाओं उसके बाद फौरण व्लॉग शूट कर रहा हूँ फिलाल अभी तक आप लोग मिनना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को लाइक कर दीजे बने रही है व्लॉग में जैसा भी कुछ होता हम आपको बताते हैं आप यह देखिए खतरनाग लोग खुल इँ आपकी आप सकते हैं 好िटा रह अवाई हमारे उड चुके हैं तो बहुत हुडय हो दो जैसे लग लग रहे हैं लिए वेजटी भाई अरे वेजटी क्या बाद भाई फैयाद चच्चा फैयाद भाई वेजटी थोड़ी ना है उनका लड़का देख लेगा तो उसके दिल पे क्या भी थे ही बताई आप देख सकते हैं कल रात में काफी जादा बारिश भी हुई है तो इस वजे से पुरा आ आप देख सकते हैं बेतरी अपनी चाइवाय आ चुकी है रीवाय निकाल लहीं है और चलिए चाइवाय पीते हैं काली वाली काफी अदब बारिश भी हुई थी बाई सज बताने कल रात में आपको नहीं दिखा पाया सो गया था जल्दी से क्योंकि जादर थक गया था था आपको दिखाते हैं घर के बाहर गा तलाव अलाब फुल हो चुका है बारिश हो रही थी कल रात में इसलिए मैं आपको दिखा देता हूं वाई साब आप देख सकते हैं यह देख सकते हैं मजडित का काम स्टार्ट है यह सब मजडित का काम हो रहा है यहां पर आप देख सक गड़ नहीं बनी इतनी दूर में इस वज़े से कीचर जादा जादा हो रखा है बारिश की वज़े से गाड़ी गड़ी आ रही है तो और गड़ होता चला जा रहा है हम जी भाई साब आ चुकी है चाय आप देख सकते हैं तीन चाय आई है एक हमारी एक अबबा की एक जफर भाई की है और ये देखिए आप अंडे भी रखे हुए हैं चलो भाई फटावट करते हुए चाय और अंडा खाते हैं उसके बाद फिर जैसा भी कुछ होता है माँ को आपने गर में आज बहुत जादा काम है सारा काम देखना था सारह काम करना पड़े गा और काफी आधा या कल रात में जो भी महिनत में班े की ऑना वह अज उसरो हो एょ बहुत जादा दर्द हो रही है, बदन में बहुत जादा हो रही है, पुरे हाथ में कंडे में बहुत जादा हो रही है, क्या बात है सर, क्या बात है सर, कल किस हाल में हम बैक स्टेशन तक लाएं अपने घर से, वो हम ही जानते हैं, या तो हमारे आई बैन जानते हैं, बाकी य आज घर पे साफसफाई भी बहुत सुबा से हो रही है हम तो यार अभी उठे हैं फिलाल चलिए चाय पी लेते हैं उसके बाद आप से बताते हैं क्या होने वाला है हां जी भाई साब चाय नाश्ता करने के बाद हम लोग निकल चुके हैं भाई और अब चलने हैं थोड़ा घ कि आप लोग चैनल को जादा जादा सपोर्ट करिए और चैनल को जादा जादा शेर करिए लोगों के बीच में फिलाल हम चल लाए हैं और नीचे देख के हमें काफी जादा चलना पड़ लाए क्योंकि आप देख सकते हैं काफी आदा कीचर पानी है तो आराम अराम करते कि यार इतना अच्छा लगता दा क्या बता है क्या साबित करना चाहता है तू लाल चलिए चलते हैं बगोना बादार चौरा हा और हमारी जो बाइक है यहां पर अपाचे वो दोनों टायर पंचर है हमें लगता है हवावा निकली हुई है तो इसलिए अभी ज़्यादा जरू रहा कुछी दूर पर यह देखिए सामने चाहरा है यह जहां पर रोड गई है तो चलिए लेते हैं समान उसके बाद जैसा भी कुछ होता हम आपको बताते हैं 20 मिनिट्स लेटर हम लोग आ चुके हैं घर जफर भाई पूरा समान लाते हैं अपने उपर आप देख सकते हैं किलो अचा है दो किलो डाल है और एक किलो डाल है रहर की मास की सारी चीजे एंप देख सकते हैं खज़ भाई कैसे लेकर आएँ हैं थक टो नहीं गए हृ?! आपको बताया गया था अब बताना ने भूल गयते तो भी जादा खाम है घर में यार यही सब करना पड़ेगा क्यूंकि यार अब दस दिन तक की रहने वाले हैं और हमारे गर में शादी भी है इसलिए हम लोग आये हुए है तो सारी चीज़े हम धीरे धीरे करते हुए सारी चीज़े आपको बताएंगे व्लॉग के जरीए सारी चीज़े मैं आपको दिखाऊँगा आगी चलिए वार्शल भी लेकर आते हैं और फिर जैसा भी कुछ होता लगाते हैं उसके बाद जैसा भी कुछ होता है आपको रेजल्ट हम लिखाते हैं करेंगे और टंकी भी फुल गरेंगे भाई यह भी बहुत सब्सक्राइब करेंगे और टंकी भी फुल गरेंगे बहुत गरेंगे जाएब करेंगे ने इस अच्छेश फार इस पार बाद जान्द मेरे घंदा पानी आरा थाई जालेगे थे फिर से देख लिए भाई विए फैनली इंदी हो चिका है अब कर दी आए भाई या बोल्ट भाई अगरे कि अप्रमान भाइब मेहनत कर रहें छी सबस्के अई सब्धने थे भाई वार नांजता अपना बन चुका है आप देख सकते हैं अलू की और त्षी अधिक यूर रोटी बन रही है कि अधिक नच्छा विडती वेह हैं अम्मी लोग बना रही है अब बैठे हुए हैं र्मि मीरॉठी बना बना कर दे रही है वह बहुत जोड़ शोरे से भूग लगी ए बारह बच रहे हैं अभी हम नाश्टा कर रहें कि खाना खा रहे हैं हमें इमन था था बागि जो खाते हैं उसके बाद लोगों की अबने पीलिया है और वो है क्या है यह मेंदब काम कर रहे ते वो काम में मेरा कैसे सुसक्ससूल है कैसे और allons को आपको दिखाता हूँ अभी आप विलाल देख सकते हैं यह वाली रसी उतारी जा रही है चोटी है तूट भी गई है और काफी जादा बेकार भी हो चुकी है तो हमने ये सोचा कि यहाँ पर रसी बांदी जाए कपड़े प्ड़े फैलाने के लिए यार जो गंदे अंदे होते हैं धुले जाएंगे फिर सही हो जाएगा लहों बांद देते हैं उसमें क्या मुझकिले बांदना ही तो है लेकिन जब हमने बांदा फिर से बिस्तर लगाया गया फिर बिस्तर नीचे आ गया ताव में कहई रहने दो ना करो फिलाल अम्मी हस रही है अम्मी क्या कह रही है आप अच्छा बेटा कह दी है आप बहुत है फिलाल लाई हम खोल देते हैं चलो भाई यह सब खुलवाते हैं यह सब च्छोटा मुटा काम यार करवा लेते हैं यार और अरीबा हमारी सफाई कर रहे हैं घर की आप देख सकते है नेक्यारी बहुत बेतरीन कर दी रीबा और चलिए फटा फट करते हुए काम कर वाते हैं उसके बाद जैसे भी कुछ होता हम आपको उताते हैं तो बाई साब हमारी गाड़ी में हवा बहुत ही जादा कम हो चुकी है यानि पंचर जैसी गाड़ी हो चुकी है तो अभी हम अपने फ्रेंड से पंप मंगवाए और जफर भाई अब बहतरीन हवा भर रहे हैं चलिए भाई हवा भर लेते हैं उसके वाद हम लोग कहां चलने आज हमारे गौँंगी बधार लगती और सटर्डे यानि सनीचर को बजाव लगती है तो दो दिन में बजार लगती है तो बजार करने जा रहे हैं भाई साग सब्जी लेआ हैं घर में कुछ है नहीं खाने आने के लिए तो चलिए फिर हवा भर लेते हैं उसके बाद फिर जी भाई साब फाइनली हमने गाड़ी निकाल लिया आप देख सकते हैं गेट भी खोल लिया है बेतरी गाड़ी अब निकलेगी यहां पर थोड़ा प्रब्लम होगी यहां पर देख सकते हैं गड़ा हो गया कीचड़ हो गया तो आराम से मैं निकालना पड़ेगा लाल चलिए चलते हैं अब फौरन बजार बजार करके आते हैं घर उसके बाद अच्छे आपसे मिलते हैं इसलिए बोलना हूं भाई क्योंकि यह थोड़ा से भारी गाड़ी है मैं एक हां से शूटिंग नहीं कर सकता हूं इसलिए मैं आपको सारी चीज़े बता देता हूं बागी चलिए अराम से चलते हैं फौरन बजार यहां से मुश्किल से 208 मीटर होगी तो करते हैं उसके बाद फिर आते हैं हां जी भाई फाइनली हम लोग आ चुके हैं बजार और यहां पर बाई को अपने खड़ी कर दिया है चलिए चलते हैं बजार की अंदर सारे सबजी और खरीदते ह ऊथे बजार बजार कर लेते हैं और अरां करके फिर सेमिलते हैं हां जी फाइनली हम लोगों से ब encryption लिए जो भी सारा समान लिया ह। वो चलके आपको हम घर पे दिखाते हैं और ये हमारे जफर भाई है जोला उला ले लिए हैं भर चुका है जोला गहीं तो भाई साव हम लोग निकल चुके हैं बजार से और आप देख सकते हैं एक खासे शूटिंग और एक आप आचे बाइक चला रहे हैं तो चलिए अराम अ चलिए घर के बाहर चलते हैं तभी हम आपको दिखा पाएंगे क्या चीज़ दिखाने वाले हैं ये देखिए आप ये देख सकते हैं भाई ये है आटे दरने वाली मशीन अब घर घर आने लगी है पहले हम लोग जाते थे आटा दरवाने के लिए बाहर चक्की पे लेकिन अब यहां पर आने लगी है तो चलिए भाई फिर धरवा लिया जाता है कि हो आटे वाली खराब हो चुकी है भाई साथ ठीक कर रहे हैं और भाई ठीक भी कर लेंगे बोल ले हैं तो इसलिए थोड़ा से मशीन अभी बंद हो चुकी है अभी बूरी पूरा तो अभी फलाल म 피부 एक तो बैबमें को चाहरी श्यिद्थ और करें म enamजा के ज दखाहऊ हूँ जरूरी जार्वर मलूम नहीं की शाहरा दिण Kaatte यह थेकि ऊब की नग लेकर बांक नहीं उतन विर फ्टेल्डद कुए आप खोड़ाई एक सब्सक्no भी मेरा ही घर है मनलब नीव घर में हम अपने आ चुके हैं काफी जादा अंधेरा अंधेरा आप देख रहे होंगे हाँ यह सच है भाई हमारे घर में इन्वेंटर भी है लेकिन लो है और पैनल वगएरा उपन लगा हुआ है लेकिन पता नहीं किस वज़े से लो हो जा रहा आप देख सकते हैं वहारा अंधेरा ही अंधेरा है बेत्रेन, यह जल्हा हुए है और अधेर बल्ब उदर लगा है डुपहर वाला खाना शाम में खाया जा रहा है और रात वाला खाना देखते हैं कैबजे खाया जाता है फिलाल आप देख सकते हैं और बहुती जोरो शोरो से भूग लगी थी सबजी है सोया मेथी की और ये बटर है और ये गरमा गरम रोटी आ रही है इसमें सबजी है इसमें सरपैते की दाल है ये देखिए इसको फिलाल इसे ही रहने देते हैं ये देखिए गरमा गरम रोटी आ नहीं लगता है कि रात वाला खाना में रात में खा पाऊंगा कि नहीं खा पाऊंगा फिलाल आप लोगों को जरूर बताऊंगा जैसा भी कुछ होगा बाकी खाना खा के मिद्दम टाइट हो चुके हैं भाई या मिद्दम बेतरीन एनर्जी आ चुकी मेरे अंदर दुबारा स भाई अभिदग यार्थ्रोट अबिया डाउन डाउन लगर है दिया रत्तुगार बेतरीन